वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च। श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं श्रीकृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। यस्य प्रसादात् भगवत्प्रसादो यस्या प्रसादान्न गतिः कुतोऽपि। ध्यायं स्तुवंस्तस्य यशस्त्रिसन्ध्यां वन्दे गुरोः श्रीचरणारविन्दं। नमो महावदान्याय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नाम्ने गौरद्विषे नमः। हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी त्वं नमामि हरिप्रिये। जय रूप सनातन भट्ट रघुनाथ श्रीजीव गोपाल भट्ट दास रघुनाथ। এই छे गोसाइर करी चरण वंदन जहाँ होइते विघ्न नाश अभीष्ट पूरण। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय जय श्री राधे श्याम। हम सब लोग आस्वादन कर रहे हैं Gambhira Ke Gaurang महाप्रभु की लीलाओं का। बहुत ही सुगंभीर लीलाएं हैं गौरांग महाप्रभु की। आपने जाना कि ब्रजेंद्र नंदन भगवान श्री कृष्ण ही गौरांग महाप्रभु हैं, जो किशोरी जी के भाव और उनके अंग कांति को लेकर के आए हैं। क्यों आए हैं ये भी कई बार हम बता चुके हैं।
जानने के लिए कि उनकी अपनी मधुरिमा कैसी है, प्रिया जी का जो प्रेम है उसका कितना उत्कर्ष है, उसकी महिमा क्या है, उस प्रेम के द्वारा जो वो मेरे माधुर्य का आस्वादन करती हैं वो माधुर्य ही किस प्रकार का है और उन्हें इस माधुर्य को आस्वादन करके किस प्रकार का सुख होता है। तो इसलिए गौरांग महाप्रभु आए और Gambhira में ही वस्तुतः उन्होंने अपनी इन तीन वांछाओं का, तीन प्रबलतम इच्छाओं का आस्वादन किया है और इसके लिए उन्होंने श्री कृष्ण के माथुर विरह को एक हेतु बनाया। माथुर विरह में जिस प्रकार से किशोरी जी की दशा थी, क्योंकि देखिए श्रीमद् भागवतम में जैसा कि जिक्र आया है कि श्याम सुंदर चले गए मथुरा, अक्रूर जी ले गए उन्हें, और इसके बाद गोपियों की जो दशा हुई और विशेषतया श्री राधिका की जो दशा हुई, दिव्योन्माद, प्रलाप, उद्घूर्णा, चित्रजल, बड़ी ही दिव्य दशाएं हुई। मोहनाख्य महाभाव का संपूर्णतम आस्वादन किया है उन्होंने, जिसमें सुदीप्त सात्विक विकार जो थे वो प्रकट हुए, लेकिन वो जो आस्वादन है सुनने में देखने में अवश्य ही लगता है कि बड़ा ही दुख है, बहुत ही वेदना है, परंतु चूंकि ये आनंद से उत्थित दुख है इसलिए दुख भी प्रचुरतम आनंदमय है। इतना आनंदमय है कि किशोरी जी उस समय श्याम सुंदर के माधुर्य को सब जगह देख रही हैं, त्रिलोक में व्याप्त है उनका माधुर्य उस विरह दशा में। तो इतना आस्वादन है कि श्याम सुंदर को भी ये लोभ हो गया कि मैं भी इस प्रकार से निज माधुर्य का आस्वादन करूंगा, और इसके लिए वो गौरहरि के रूप में आए और उसी माधुर्य का आस्वादन भक्त भाव में प्रिया जी के जो महाभाव है उसका आश्रय लेकर के आश्रय जाति प्रेम का आस्वादन कर रहे हैं। तो गौरांग महाप्रभु में विषय जातीय प्रेम भी है और आश्रय जातीय प्रेम भी है, लेकिन आश्रय जातीय प्रेम मोहनाख्य महाभाव बहुत ज़्यादा प्रबल है, इसलिए उन्हीं के भाव यानी किशोरी जी के भाव को लेकर के दिन रात वो कृष्ण के लिए विरह में व्याकुल रहते हैं। और गौरांग महाप्रभु की इस सुंदर सुगंभीर गंभीरा लीला को लिखा है श्री चैतन्य चरितामृत में हमारे प्यारे आचार्य श्री कृष्णदास कविराज गोस्वामी जी ने और मेरे प्यारे गुरुदेव ने इस लीला का, यानी जो कि उन्होंने श्री कृष्णदास कविराज जी ने श्री चैतन्य चरितामृत के मध्य लीला के द्वितीय परिच्छेद में, यानी दूसरे अध्याय में लिखा है, सूत्र रूप में, उसका बड़ा ही सुंदर वर्णन किया है गुरुदेव ने। और उन्होंने बहुत सुंदर प्रवचन दिए हैं, मगर ये समस्त प्रवचन जो हैं वो बांग्ला में हैं। इसलिए हमारा प्रयास है कि हमारे जो हिंदी भाषी श्रोता हैं, दर्शक हैं, उन सबको हम उपलब्ध कराएं गुरुदेव के ये प्रवचन हिंदी में। तो इसी प्रयास के तहत आप चर्चा सुनते चले आए हैं Gambhira Ke Gaur की, और आपने ये भी सुना कि किस प्रकार से गौरांग महाप्रभु अपने समस्त इंद्रियों को व्यर्थ मान रहे हैं श्री कृष्ण सेवा के बगैर, श्री कृष्ण रसास्वादन के बगैर। रूप, गंध, शब्द, स्पर्श आदि का आस्वादन नहीं मिल रहा है तो ऐसा लग रहा है श्री गौरहरि को कि मेरी पांचों इंद्रियां बेकार हैं, और जैसे कि पत्थर या काठ की जो लकड़ियां हैं उनको कोई ढोए तो उसका, उसका क्या परिणाम है। ऐसा लगता है बेकार ही ढो रहे हैं हम, बोझ है, सिर्फ बोझ। ऐसी ही इंद्रियां उनके लिए बोझ हो गई हैं। और इसी चीज़ के कारण श्री गौर सुंदर आक्षेप व्यक्त कर रहे हैं। आपने सुना जहां वो कह रहे हैं, वंशी गानामृत धाम लावण्य अमृत जन्म स्थान, जेना देखे से चांद बदन, से नयने की बा काज, पड़ो तार माथे बाज, से नयन रहे की कारण। तो श्री कृष्ण का जो मुख है वो वंशी गान रूपी अमृत का धाम है और वही लावण्य रूपी अमृत का जन्म स्थान है। और जो उसका दर्शन नहीं कर पाता है तो फिर उसकी आंखें ही किस लिए हैं। उसके माथे पर बिजली गिरे, क्योंकि उसकी आंखें तब बेकार हैं। तो श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु वस्तुतः बड़ी ही दीनता से भरकर, बड़ी ही वेदना से भरकर स्वयं को कह रहे हैं। याद रखिए, श्री राधा जी के भाव में कह रहे हैं। हमारे गौरांग महाप्रभु हैं विरहिणी राधा, यही स्वरूप है उनका, और इसी को आस्वादन करने के लिए आए हैं वो। विरहिणी राधा किस प्रकार से श्री कृष्ण प्रेम में मत्त होकर के श्री कृष्ण माधुर्य अमृत का आस्वादन करती हैं, और उसकी जो चमत्कारिता है, वो जो रस है, वो कैसा रस है, ये लोभ श्री कृष्ण को ले आया नवद्वीप में और वो गौरांग महाप्रभु के रूप में प्रकट हुए। तो विरहिणी राधा का भाव लेकर के जो आस्वादन कर रहे हैं श्री गौरहरि, उस आस्वादन से उनका हृदय एकदम चमत्कृत है और आलोड़ित है और लगता है जैसे साक्षात श्री कृष्ण के माधुर्य के बाढ़ में उनका मन डूबता रहता है और फिर अचानक ही वो अदृश्य हो जाते हैं, तो छटपटाने लगते हैं श्रीमन महाप्रभु गंभीरा में। और फिर बहुत ही वेदना के साथ ये कहने लगते हैं कि वो जो मुखचंद्र है श्री कृष्ण का, अगर उसी को नहीं देखा तो फिर ये बताओ हे स्वरूप, हे रामानंद राय, इन आंखों का क्या काम है। तो महाप्रभु के गंभीर हृदय को समझना बड़ा मुश्किल है, गुरुदेव के आनुगत्य के बिना असंभव ही है। तो श्री कृष्ण का जो ये माधुर्य है, कैसा माधुर्य है? महाप्रभु ने स्वयं कहा, कृष्णेर मधुर रूप सुनो सनातन, जे रूपेर एक कण डुबाए सब त्रिभुवन सर्व प्राणी करे आकर्षण। तो जिसका जितना प्रेम है वो उतना ही कृष्ण मधुरिमा का आस्वादन कर सकता है, और वो प्रेम भी होना चाहिए ब्रज जातीय प्रेम। और अगर गोपी भाव का प्रेम है तब तो बात ही अलग है, तब भी जीवात्मा कितना आस्वादन कर पाएगा। लेकिन स्वामिनी का, श्री राधिका का जो प्रेम है वो तो परम महान प्रेम है, महाभावमयी हैं किशोरी जी, तो उनका आस्वादन ये तो हमारी सोच की सीमा के भी परे है, अचिंत्य आस्वादन है उनका। तो उसी भाव को लेकर ही तो गौरांग महाप्रभु कह रहे हैं कि कृष्ण के रूप का एक कण समस्त त्रिभुवन को डुबो देता है, समस्त प्राणियों को आकर्षित कर लेता है, और यहाँ तक कि रूप देखी आपनार कृष्णेर होय चमत्कार आस्वादिते मन उठे काम। ये जो हृदय में ये एक ज्वाला जो जली श्याम सुंदर के, कि ये जो मेरा रूप है ये बहुत सुंदर है, लेकिन मैं इसका आस्वादन नहीं कर सकता क्योंकि मैं तो प्रेम का विषय हूँ ना, लोग मुझसे प्रेम करते हैं, मैं खुद से कैसे प्रेम करूं? आशय जातीय प्रेम तो मेरे पास है नहीं, भक्त का प्रेम तो मेरे पास है नहीं।
तो आस्वादिते मने उठे काम, मन में बहुत ज़्यादा कामना उठती है उनके, लेकिन आस्वादन तो किशोरी जी ही करा सकती हैं। तो इसीलिए उनका भाव लेकर के विचित्र आस्वादन कर रहे हैं, जिसको कि हम सुनते चले आ रहे हैं। श्री कृष्ण के पास, ब्रजेंद्र नंदन श्री कृष्ण के पास चार बड़ी ही सुंदर प्यारी अन्यतम माधुरी हैं, और वो है उनकी वेणु माधुरी, उनकी रूप माधुरी, उनकी प्रेम माधुरी, उनकी लीला माधुरी, जो अन्य भगवत स्वरूप में नहीं दिखती हैं। इतनी, इतना माधुर्य और कहीं नहीं दिखता है। तो इसमें जो वंशी गानामृत क्या है और कैसे श्री कृष्णचंद्र का जो श्रीमुख है वो उस गानामृत का धाम है, उत्पत्ति स्थान है उस गानामृत का, ये हमने सुना। और अब लावण्य अमृत यानी रूप के बारे में चर्चा हो रही थी। ये रूप कैसा है इसके बारे में भी हम लोगों ने काफ़ी कुछ कहा। अब गुरुदेव बता रहे हैं कि जो श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु हैं वो विरह में इस रूप का जो आस्वादन करते हैं उसका आलोड़न बहुत ही अधिक है, बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि उन्होंने रासलीला का दर्शन किया, यह हमने सुना, और उन्होंने ये देखा कि श्री राधा रानी को लेकर के श्री कृष्ण तो अंतर्हित हो गए। तो गोपिका के भाव में ही श्री चैतन्य महाप्रभु श्री कृष्ण को खोजने लगे, यहाँ वहाँ भटकने लगे, खोज रहे हैं उपवन में, नीलाचल के उपवन में, और वृक्षलता से पूछ रहे हैं कि क्या तुमने कहीं कृष्ण को देखा। और अचानक आपने सुना कि कदम्ब वृक्ष के नीचे उन्हें श्री कृष्ण के दर्शन हुए और देखते ही वो मूर्छित हो गए। इसके बाद ब्रजलीला में जो ललिता जी हैं और गौर लीला में वही श्री स्वरूप गोस्वामी जी हैं, स्वरूप दामोदर जी, वो आए। रामानंद राय जी जो कि विशाखा सखी हैं ब्रज की, वो आई और सबने यत्न के साथ उनको उठाया। और जैसे ही वो उठे तो अभी भी उनकी अंतर्दशा काफ़ी हद तक चल रही थी और उसी दशा में उन्होंने श्री कृष्ण को जो देखा और श्री कृष्ण का जो लावण्य अमृत किस प्रकार का देखा उसका वर्णन अपने शब्दों में गौरांग महाप्रभु दिव्योन्माद दशा में कर रहे हैं। नव घन स्निग्ध वर्ण दलितांजन चिक्कण इंदीवर निंदी सुकोमल।
नव घन स्निग्ध वर्ण, जो बरसात के नवीन बादल हैं तो उसका जो वर्ण है वो चिकनाहट लिए रहता है, स्निग्धता होती है उसमें। और दलितांजन चिक्कण, काजल को घिस घिस के, घिस घिस के, घिस घिस करके कोई घिसता ही रहे तो वो बहुत चिकना हो जाता है। तो ऐसा चिकना रूप वर्ण श्याम सुंदर का है। हुँ? इंदिवर निंदी सुकोमल, और इतनी सुकोमलता है, इतने सुकोमल हैं श्याम सुंदर कि वो कमल की सुकोमलता को भी निंदित करते हैं, तुच्छ करते हैं। और अगर उनके रूप की किसी भी चीज से कोई तुलना देने का प्रयास करे तो वो विफल है, क्योंकि ये तो अचिंत्य रूप है, इस जगत का रूप नहीं है, उनका नित्य रूप है जिसको उन्होंने अपने धाम से भक्तों के सुख के लिए प्रकट किया हुआ है। हुँ? तो इसीलिए जिनी उपमारगण हरे सभार नेत्रमन कृष्ण कांति परम प्रबल। कैसी है ये कृष्ण कांति? समस्त उपमाओं को ये तुच्छ कर देती है। हुँ? सबके नेत्र, सबके मन को ये कृष्ण कांति जो कि प्रबल है वो हर लेती है। हुँ? तो ये सब श्री चैतन्य चरितामृत में हमारे प्यारे आचार्य कविराज कृष्णदास गोस्वामी जी की लेखनी से प्रकट हुआ है। गौरांग महाप्रभु के समस्त भाव और ऐसी अपूर्व परिपाटी है, ऐसा अपूर्व आस्वाद है कि ये अन्य कहीं भी हम नहीं पाते हैं। ऐसी सुंदर लेखनी है। इसीलिए क्योंकि याद रखिए, जब महाप्रभु ज्ञान हारा हो गए, मूर्छित हो गए और उनको उठाया स्वरूप आदि समस्त भक्तगण ने, तो भी उनका ये भाव अभी टूटा नहीं था। अभी भी मानो वो श्री कृष्ण के रूप को ही देख रहे थे और श्री राधा जी का भाव लेकर आस्वादन कर रहे हैं और स्वरूप जी को, रामानंद राय जी को अपनी सखी समझ रहे हैं, जो कि वो हैं भी, कि कहो सखी की कोरी उपाय, स्वयं को श्री राधा समझ रहे हैं। गोपिका भाव है उनके अंदर। हम्म? भाव, गोपी भाव, राधा भाव, ये सब एक ही है, क्योंकि राधा जी से ही समस्त गोपियां प्रकटित हैं, है ना। तो यहाँ पर गौरांग महाप्रभु कह रहे हैं कि हे सखी, मुझे कुछ उपाय तो बताओ, मैं क्या करूं, हम्म? कैसे उस रूप का आस्वादन करूं? वो रूप बड़ा ही विचित्र है। कृष्ण अद्भुत बलाहक, श्री कृष्ण अद्भुत मेघ हैं, मेघ अद्भुत मेघ हैं। और मोर नेत्र चातक, और मेरी आंखें चातक हैं। स्वाति नक्षत्र की बूंद और मेघ जब बरसाए, जब मेघ पानी को बरसाता है, उसी पानी की बूंद को पी करके चातक अपनी प्यास बुझाते हैं, वरना प्यासे ही मर जाते हैं। सामने नदी है तो भी चोंच भरकर पानी पी लें ऐसा नहीं है, ऊपर ही टकटकी लगाकर देखते हैं। ऐसे ही मेरे नेत्र हैं, वो प्यासे चातक हैं, और श्री कृष्ण ही वो अद्भुत मेघ हैं, ना देखी पियासे मरी जाए। मेरे नेत्र रूपी चातक, हे सखी, हे ललिते, ये तो प्यासे ही मर जाते हैं। सौदामिनी पीतांबर स्थिर रहे निरंतर, मुक्ताहार बक पाती भालो। इंद्रधनु शिखी पाखा ऊपरे दिया छे देखा, आर धनु वैजंती माल। और मेघ में तो बिजली भी होती है, तो ये जो अद्भुत मेघ है, कृष्ण रूपी मेघ, इसमें बिजली है, उनकी, उनका जो पीताम्बर है वो सौदामिनी है, स्थिर रहता है। ये जो विद्युत है वो हमेशा स्थिर रहता है, चपला नहीं है, चंचल नहीं है, हम्म? निरंतर स्थिर रहता है। और जो मुक्ताहार है, मोतियों का हार है, वो कैसा है? मानो नील गगन में सफेद पक्षी उड़ते हैं, हम्म? बक पक्षी। तो इसी प्रकार से वो मुक्ताहार, वो मोतियों के हार लगते हैं श्याम सुंदर की छाती पर, कि जैसे नील गगन में वो बक पंछी कतार बांधे उड़ रहे हों। इंद्रधनु शिखी पाखा ऊपरे दिया छे देखा, आर धनु वैजंती माला। तो ये जो कृष्ण नव जलधर हैं, इनके दो आश्चर्य इंद्रधनु हैं। हम देखते हैं जब बरसात का समय होता है तो आसमान में इंद्रधनुष उगाता है कई बार। और ये जो कृष्ण रूपी अद्भुत मेघ हैं, इनके पास भी दो आश्चर्य कर देने वाले, आश्चर्यचकित कर देने वाले इंद्रधनु हैं। एक तो है मस्तक पे मयूर पुच्छ, बिल्कुल इंद्रधनुष जैसा लगता है, और दूसरा है कंठ से चरण तक जो वो वैजयंती माला पहनते हैं, जिसमें अनेक प्रकार के पुष्प होते हैं, वो वैजयंती माला। तो वो नीचे का इंद्रधनु है तो एक ऊपर का इंद्रधनु है तो एक नीचे का इंद्रधनु है। हुँ? और क्या? मुरलीर कल ध्वनि, मधुर गर्जन सुनी, वृंदावने नाचे मयूर चय। अकलंक पूर्ण कल, लावण्य ज्योत्सना झलमल, चित्र चंद्रेर ताहते उदय। गुरुदेव कहते हैं कि ये जो नव जलधर है ना, ऐसा मत सोचना कि ये चुप रहता है, जैसे बादल गरजते हैं ऐसे यहाँ भी गर्जन है। क्या गर्जन है? मुरली ध्वनि रूप गर्जन। धीरे धीरे मुरली बजाते हैं श्याम सुंदर, और वो मानो मेघ का गर्जन है। रात में जो पूर्ण चंद्र उदित होता है, चाहे वो कितना भी सुंदर हो, कितना भी प्यारा हो, लेकिन हम देखते हैं कि उसमें कलंक होता है, कालीमा होती है, बीच में धब्बा होता है। लेकिन कृष्ण मुख वो नित्य ही अकलंक है, वहाँ कोई कलंक नहीं होता। इतना सुंदर है श्री कृष्ण मुख। और अगर कोई कहे अच्छा भाई ऐसी बात है, परंतु मेघ तो जल बरसाता है, तुम्हारे कृष्ण मेघ क्या बरसाते हैं? हुँ? क्योंकि मुरली की कल ध्वनि तो चलो गर्जन हो गया, जिसे सुनकर वृंदावन में समस्त मयूर नाचने लगते हैं, लेकिन बरसात किस चीज की होती है? तो हमारे गौर सुंदर कह रहे हैं, लीलामृत वर्षिणे सिंचे चौदो भुवने, हैनो मेघ जबे देखा दिलो, दुर्दैव झंझा पवने, मेघ नीलो अन्य स्थाने, मरे चातक पीते ना पाइलो। लीलामृत की वर्षा करता है ये मेघ। रास लीलामृत, प्रेम लीलामृत, कितने ही प्रकार की लीलाओं का अमृत का वर्षा करता है और चौदह भुवन को, पूरे ब्रह्मांड को लीला अमृत की वर्षा से सिंचित कर देता है ये कृष्ण रूपी मेघ। लेकिन हे सखी, ऐसा मेघ जैसे ही मुझे नजर आया तो मुझे लगा कि मुझ चातक की, यानी मेरे नेत्र रूपी चातक की प्यास अब बुझ ही जाएगी, क्योंकि मेरे भाग्य से अब वो मुझे नजर आ गया है। लेकिन हाय रे हाय, जैसे कई बार आसमान में बादल छा जाते हैं और प्यासे पथिक को लगता है कि ज़रूर बरसात होगी, मुझे पानी मिलेगा, किंतु अचानक बहुत तेज़ हवा चलती है और हवा उन बादलों को दूर ले जाती है। तो इसीलिए रोते रोते यहाँ पर श्रीमन महाप्रभु कहते हैं कि ये जो मेरा दुर्दैव रूपी तूफान है ना, ये जो आंधी है, दुर्दैव, ये जो मेरा दुर्भाग्य है, दुर्भाग्य रूपी जो पवन चली, इसने कृष्ण रूपी मेघ को मेरी आंखों से ओझल कर दिया। वो चले गए और अब मेरे जो नेत्र रूपी चातक हैं वो प्यासे ही रह गए। मैं उस अद्भुत मेघ की एक भी बूंद को, एक भी बूंद का आस्वादन नहीं कर पाया। मेरे जो नेत्र हैं वो प्यासे रह गए। मैं उस रूपामृत का एक बूंद चख नहीं पाया। तो देखिए कितनी तृष्णा है। गुरुदेव कहा करते हैं कि जिसका जितना प्रेम उसकी उतनी ही प्यास, और जिसकी जितनी प्यास उसका उतना ही प्रेम, उतना ही आस्वादन, है ना। अब दुर्दैव ऐसा कि चिर पिपासित नेत्र रूपी चातक को मेघ के माधुर्य रूपी जल को पीने के लिए अवसर नहीं दिया इस दुर्दैव ने, क्योंकि दुर्दैव रूपी तूफान आ गया और कृष्ण रूपी मेघ को जाने कहाँ उड़ा ले गया। तो ये आस्वादन, ये लावण्य अमृत गोविंद के श्री मुख का श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु कर रहे हैं, गौरहरि कर रहे हैं। इसीलिए बोल रहे हैं कि ये जो चांद है ना, इसमें दो अमृत है। कृष्ण रूपी जो चांद है उनका जो मुखचंद्र है उसमें दो अमृत हैं, एक वंशी गाना अमृत और दूसरा लावण्य अमृत जो हमने सुना। तो ये तो अपरूप व्याख्या थी, वर्णन था, लेकिन क्या श्री कृष्ण के पूरे श्री विग्रह में सिर्फ उनका मुख ही चांद है? तो गोपी भाव में श्री गौरांग महाप्रभु कह रहे हैं नहीं नहीं, बहुत कुछ है। सखी हे कृष्ण मुख द्विजराज राज, कि हे सखी, श्री कृष्ण का जो मुख है वो चंद्रमा का भी राजा है। चंद्रमा तो कलंक युक्त है, श्री कृष्ण का मुख अकलंक है। हम्म? और क्या करता है वो श्री कृष्ण का मुख? जो राजा है वो है वो कृष्ण रूपी वपु उनके श्री विग्रह पर, उनके तन रूपी सिंहासन पर बैठकर राज्य करता है। और किस पर राज्य करता है भाई? प्रजा कहाँ से आई? तो संगे कोरी चंद्रेरो समाज। और भी चंद्र हैं वहां पर, चंद्र का समाज उसने पूरा गढ़ा हुआ है और उस चंद्र के समाज पर कृष्ण मुख रूपी राजा राज्य करता है। हम्म? तो वो चंद्र समाज कहाँ पर है? तो कहा गया, दुई गंड सुचिक्कण जिनी मणि दर्पण से ही दुई पूर्ण चंद्र जानी। ये जो दो गंड हैं श्री कृष्ण के श्री मुख पर, वो दो पूरे पूरे चंद्रमा हैं, है ना? पूर्ण चंद्र, पूर्ण चंद्र है। तो कहीं से कला या अंश नहीं है, आधा चंद्र ऐसा नहीं है, पूर्ण चंद्र है। ललाट अष्टमी इंदु तहाते चंदन बिंदु से हो एक पूर्ण चंद्रमानी। तो जो बीच में चंदन का बिंदु लगाया है वो भी एक पूर्ण चंद्रमा है। और जो ललाट है ये, ये आधा चंद्रमा है, अष्टमी का चांद है। हम्म? तो इस प्रकार से आगे भी है, कर नख चांदेर ठाट, बंशी ऊपर करे नाट। अब क्या है, जब राजा होगा सोचिए, और वो शासन कर रहा है, अभी और भी चंद्रमा है, हाथों में भी दस चंद्रमा है और चरण में भी दस चंद्रमा है, लेकिन राजा चाहता है नाच गान भी हो। कोई भी राजा मनोरंजन भी तो चाहता है। तो श्री श्याम सुंदर का जो मुख रूपी चंद्रमाओं का जो राजा है, मुख चंद्र, जो श्री कृष्ण के तन रूपी सिंहासन पर बैठकर राजकाज कर रहा है समस्त चंद्रमा के समाज को लेकर, वो अपने मनोरंजन का भी ख्याल रखता है। क्या है? कर नख चांदेर ठाट, वंशी ऊपर करे नाट, तार गीत मुरली तान। गान क्या है? मुरली जब बजती है तो मुरली की जो तान है वही गान है। और नृत्य क्या है? वो जो बाकी चंद्र हैं वो नाच रहे हैं, मुरली बजा रहे हैं तो मुरली के ऊपर नाच रहे हैं ना, <laughs> दसों के दसों नख चंद्र, तो ये नृत्य है। बाकी चंद्रमा नाच करके कृष्ण मुख चंद्र रूपी राजा का मनोरंजन करते हैं। और पद नख चंद्रगण तले करे नर तन्नू ध्वनि जार गान। और नीचे के जो मतलब श्री चरणों के, श्याम सुंदर के जो चरण हैं, वहाँ जो नख चंद्र हैं, वहाँ भी नख चंद्र दस हैं, तो वो क्या करते हैं? वो नाचते हैं। किसकी ध्वनि पर? नूपुर की ध्वनि पर। नूपुर बजती है और उस नूपुर के, उस नूपुर रूपी वाद्य की ध्वनि पर ये दस चंद्रमा नृत्य करते हैं।
तो इस प्रकार से आकाश का जो चांद है, अगर हम देखें तो उसके पास तो बंसी नहीं है, हुँ? और वहाँ अमृत भी नहीं है। अमृत भी कहाँ है? तो गोपियां कहती हैं कि सखी, ये जो मुरली है जो श्री कृष्ण के हाथ में रहती है, ये तो एक बांस की लकड़ी है ना, और वो जो लकड़ी की बंसी, उस लकड़ी में भला इतना आस्वादन कैसे आ गया कि हम पगला जाती हैं उस सुर को सुनकर। वंशीनाद हमें अमृत जैसा मीठा लगता है, यह आस्वादन भला कहाँ से आ गया? हम्म? तो क्या एक शुष्क बांस की लकड़ी सारे जगत को ऐसा मत कर सकती है? तो ये संभव तो नहीं हो सकता। इसलिए सखी, हमें समझ आ गया, श्री कृष्ण का अधरामृत उस बंसी के अंदर जाता है और उस अधरामृत की माधुरी से ही सारा विश्व भर जाता है। अब समझ आया, ये श्री कृष्ण का अधरामृत है जो उस बंसी के अंदर से निकल करके हम सबको मत कर देता है। हुँ? तो हमारे आचार्य कहते हैं कि देखो, गोविंद के हाथ में बंसी है, ठीक है। गोविंद मन ही मन सोचते हैं कि मेरे हाथ में जो चीज है उस चीज के अंदर इतने छेद हैं, बहुत सारे छेद हैं। और छेद का अर्थ क्या है? छेद का अर्थ है दोष। गुरुदेव कहते हैं कि छेद का अंदर, छेद का अर्थ है दोष और अंदर खोखलापन भी है, कोई सार ही नहीं है, बंसी तो असार है, खोखला है। तो फिर इस खोखली बंसी में छेद भी है, ये तो और भी दोष हो गया। तो कृष्ण सोचते हैं कि मैं ये जो छेद है ना, इसको रहने नहीं दूंगा, इसको मैं भर दूंगा। कैसे भरूंगा? अपने अधरामृत के द्वारा इस छेद को मैं भर दूंगा। तो जब वो अधरामृत के द्वारा उस छेद को भरते हैं तो वो भर नहीं पाता है। क्यों? क्योंकि वो भीतर से खोखला है। इसीलिए कहा जाता है कि जो भीतर से कपटी हो, खल हो, खोखला हो, उसके अंदर कृष्ण कृपा रह नहीं पाती है, वहाँ पात्र नहीं बन पाता है कृष्ण कृपा के रहने का, है ना। तो भजन के लिए सरल प्राण की आवश्यकता होती है। आपको सरल होना होगा, दोषदर्शी होने से काम नहीं चलेगा, है ना।
इसीलिए श्री कृष्ण अपने हाथ से बंसी को बजाते हैं, भीतर पूर्ण करने का प्रयास करते हैं, लेकिन वो पूर्ण नहीं होता। और उस छेद से श्री कृष्ण का अधरा अमृत सुर के रूप में, मधुर तान के रूप में निकल जाता है और सारे विश्व को मत कर देता है और मत करके फिर से वापस वृंदावन धाम आता है और वापस आकर के प्रवेश करता है गोपियों के कर्ण रंध्र में। हम्म? गोपियां ही सिर्फ और सिर्फ गोपियां ही अनुभव कर पाती हैं इस वंशीनाद की चमत्कारिता। क्यों? क्योंकि उनके पास है महाभाव रूपी प्रेम, जो बाकियों के पास नहीं है, किसी के पास नहीं है, गोपियों के पास है। और श्री राधिका के पास तो फिर मादनाख्य महाभाव है, उनका तो आस्वादन कैसा होगा ये अचिंत्य है, हम सोच भी नहीं सकते हैं। तो ये जो विश्व को पागल करने वाला सुर है, ये दस चांद का वाद्य है जिसको बजाते हैं। दस चांद इसी को बजाता है और इसी पे नाचता है, है ना। और पद नख चंद्र वो नीचे नर्तन करते हैं, नूपुर की ध्वनि जिसका गान है। तो भाई अब सवाल ये उठता है कि श्री कृष्ण का जो मुख चंद्र है वो समस्त चंद्र समाज का राजा हो गया और कृष्ण वपु रूपी सिंहासन पर बैठकर राजपाट कर रहा है, तो मंत्री भी तो होने चाहिए। राजा बिना मंत्री के कैसे लगता है भाई? तो फिर बताया कि इनके मंत्री भी हैं। कौन है वो? विपुल आयत अरुण मदन मद घूर्णन मंत्री जार ए दुई नयन। आहा, हम्म? लावण्य केली सदन जन नेत्र रसायन सुखमय गोविंद वदन। विपुल आयत अरुण, लालिमा लिए हुए, कान तक फैले हुए बड़े बड़े नेत्र, जो प्रेम के मद से, गोपियों का प्रेम, प्रेम पाकर, महाभाव रूपी प्रेम को पाकर उन्मत्त हो गए और उस उन्मत्तता से वो घूर्णित हैं, घूर्णित हैं, जैसे नशे में डोल रही हैं वो आंखें। इस प्रकार से वो दो मंत्री हैं, दो आंखें। हम्म? मंत्री जार ए दुई नयन। हम्म? क्योंकि मंत्रियों में क्या होता है, ज्यादा मत्तता होती है, ज्यादा अहंकार होता है, तो क्योंकि राजा के समस्त आदेश को वही लागू कर रहे होते हैं, तो इसलिए ये मदन मद घूर्णन है। तो गोविंद वदन, गोविंद का मुख कैसा है? लावण्य केली सदन, लावण्य केली सदन है और लोगों के नेत्र के लिए रसायन है, अमृत जैसा है, परम सुखमय है गोविंद का श्रीमुख, क्योंकि वहां पर मदन मद से घूर्णित दो विपुल आयत अरुण नयन हैं जो कि मंत्री हैं इस द्विजराज राज के। तो इस प्रकार से गोपियों का ये भाव है, जिस भाव को लेकर के महाप्रभु दर्शन कर रहे हैं श्री कृष्ण का और कह रहे हैं, जार पुण्य पुंज फले से मुख दर्शन मिले, दुई अख की कोरी बेपान, द्विगुण बाड़े तृष्णा लोभ, पीते नारे मनह खोब, दुखे करे विधिरो निंदन, ना दिले लख कोटि सबे दिलो आंखी दूटी, ताहे दिलो निमिष आच्छादन, विधि जड़ तपो धन रस शून्य तार मन, नाही जाने योग्य सृजन। आहा, हमारे कृष्णदास कविराज गोस्वामी जी की भाषा अमृतमय है, अपूर्व है। तो आक्षेप कर रहे हैं गौरांग महाप्रभु कि हाय रे, वैसे तो कृष्ण आनन, कृष्ण मुख का दर्शन होता ही नहीं है, मिलता ही नहीं है, लेकिन अगर बहुत पुण्य किया हो, बहुत सौभाग्य हो किसी का, और उस सौभाग्य के बल पर कृष्ण मुख दर्शन मिल भी जाए, तो ये तो बताओ सखी कि दो आंखों से कैसे पान करेंगे। असीमित सौंदर्य है, हमने सुना पिछली बार, माधुर्य वारिधि, माधुर्य माधुर्य की बाढ़ आई हुई है। अब दो आंखों से कैसे समेटेंगे उस माधुर्य को? हुँ? तो तृष्णा लोभ इतना बढ़ गया महाप्रभु का, लेकिन पी नहीं पा रहे हैं मन भर करके कृष्ण माधुरी को, इसलिए मन में बहुत दुख है। और दुख से ब्रह्मा जी को ब्रह्मा जी को कह रहे हैं, उनकी निंदा कर रहे हैं कि अरे ब्रह्मा जी, आपने उन लोगों को जो कि श्री कृष्ण के मुख का दर्शन करेंगे उन्हें लाख आंखें क्यों नहीं दी, दो ही आंखें दी, सिर्फ दो आंखें दी। अच्छा दी तो दी चलो, लेकिन उसमें पलकें क्यों बनाई कि वो बार बार झपकती हैं? पलकें बाधा हैं, बाधा। अब बताइए, पलकें कहीं बाधा हो सकती हैं?
लेकिन गोपियों के लिए पलकें बहुत बड़ी बाधा है। एक निमिष काल को भी वो एक कल्प का काल मानती हैं कृष्ण विरह में। तो ये जो निमिष आच्छादन है, पलकों का जो आच्छादन है, ये क्यों दिया तुमने? हाय विधि, तुम बिल्कुल जड़ हो, बस तपस्या करते रहते हो। तपस्या करते करते तुम्हारा जो मन है वो बिल्कुल जड़ हो गया है। हम्म, तुम्हारा मन रस शून्य है, तुम रस को ही नहीं समझते। गोविंद ही रसो वही सह हैं, उनके मुख का दर्शन अगर मिल जाए किसी को तो कम से कम ऐसे व्यक्ति के लिए तो लाखों आंखों की सुविधा तुम्हें देनी चाहिए थी। तुम योग्य सृजन करना नहीं जानते हो, रस का मर्म भी भला कहाँ जानते हो। तो इसीलिए आक्षेप कर रहे हैं ब्रह्मा जी को कि आपने इंद्र को हजार आंखें दे दी, वो तो गोविंद का दर्शन नहीं करते, उनकी आंखों का क्या लाभ, और हमें जो है सिर्फ दो आंखें दे दी। हम्म? जे देखी बे कृष्ण आनंद तार करे द्विनयन विधि होइया हेनो अविचार। मोर जोदी बोल धरे कोटि आंखी तार करे तबे जानी योग्य सृष्टि तार। आहा, क्या तृष्णा है, क्या लोभ है श्री कृष्ण के दर्शन के लिए गौर हरि का, गौर किशोरी का। और माथुर विरह है, उसमें एक दर्शन जो मिला भी उनको बहुत ही, बहुत ही हल्का था, अर्थात एकदम आंखों के आगे श्री कृष्ण प्रकट हुए और ओझल हो गए, और इसको लेकर के बहुत ज़्यादा आक्षेप कर रहे हैं, दुख प्रकट कर रहे हैं। गौरहरि कह रहे हैं कि जो श्री कृष्ण के मुख का पान करेगा, मुख को देखेगा, उसको दो नयन दिए, ऐसा अविचार क्यों किया है ब्रह्मा जी तुमने? अगर तुम सच में, सच में अपनी करनी को ठीक करना चाहते हो तो मेरी बात मानो। अगर तुम मेरी बात मानो तो तुम ऐसे लोगों को करोड़ आंखें दे दो, लाख नहीं करोड़ों आंखों की आवश्यकता है, तभी समझेंगे कि तुमने देखभाल के सृष्टि की है, सोच समझ के तुमने सृजन किया है। गुरुदेव कहते हैं कि एक करोड़ आंखें हों और तभी श्री कृष्ण माधुरी का आस्वादन होगा, ऐसा नहीं है। आंखों में प्रेम की आवश्यकता है। प्रेम युक्त आंखें, दो आंखें काफी हैं। हम्म? इसलिए गोपियां जो अपने दो नयनों से कृष्ण माधुरी का आस्वादन कर रही हैं, अन्य की अनंत कोटि नेत्रों से भी वो होगा नहीं। दो नयन से जो अपने महाभाव के नयन से जो वो आस्वादन कर रही हैं, वो भला <laughs> कौन कर सकता है, हा?
श्री कृष्ण तो राक्षसों के सामने भी आए, लेकिन वो तो नहीं कह रहे हैं कि ब्रह्मा जी आपने हमें दो ही आंखें दी, ऐसा तो नहीं हुआ ना। तो प्रेम ही एकमात्र हेतु है जिसके द्वारा, एकमात्र उपादान है जिसके द्वारा आस्वादन किया जा सकता है श्री कृष्ण के रूप माधुर्य का, है ना। एकमात्र उपाय वही है। इसलिए इंद्रिय है कि नहीं है वो बात नहीं है। हम तो देखते हैं ऐसे ऐसे आचार्य, बिलमंगल ठाकुर जी, उनकी तो दो आंखें भी नहीं थी, दो आंखें तो उन्होंने अपने हाथों से ही फोड़ ली थी, लेकिन हृदय के अंदर जो उन्होंने श्री कृष्ण का रूप दर्शन किया, सूरदास जी, हम्म सूरदास जी ने क्या आस्वादन किया। और ऐसे बहुत सारे संत हैं जिन्होंने आस्वादन किया है कृष्ण रूप माधुरी का। प्रेम होगा, प्रेमांजन छुरित भक्ति विलोचने, और भक्तिमयी आंखें होंगी। भक्तिमय आंखें इन जड़ आंखों को नहीं कहते हैं। हम्म तब श्री कृष्ण रूप की वैचित्र्य का आस्वादन हो पाएगा, अन्यथा नहीं हो पाएगा। इसीलिए महाप्रभु जो आस्वादन कर रहे हैं वो है परम महान प्रेम का आस्वादन। परम महान राधा रानी का प्रेम है और आक्षेप कर रहे हैं कि देखो मुझे लाख करोड़ आंखें नहीं मिली, दो ही आंखें मिली हैं और उस पर निमिष आच्छादन दिया है। यह है श्री कृष्ण की श्री मुख की माधुरी। इसीलिए कह रहे हैं, जे ना देखे से चांद बदन, से नयने की बा काज, पड़ू तार माथे बाज, से नयन रहे की कारण। ये आक्षेप है उनका। इसलिए श्री कृष्ण के अंग का माधुर्य, मुख का माधुर्य और मंद हंसी का माधुर्य, इन तीन का वर्णन करते करते महाप्रभु का मन उस रस में आविष्ट हो गया है। इसलिए उनका ये आक्षेप है कि हाय हाय मेरे दुर्दैव की, मेरे दुर्भाग्य की कितनी शक्ति है, और वो शक्ति कैसी है अब उसका वर्णन अगले श्लोक में श्रीमन महाप्रभु करेंगे। गुरुदेव ने चाहा तो, श्रीमन महाप्रभु ने चाहा तो आगे चर्चा करेंगे हम। जय जय श्री राधे श्याम, श्री गुरु निताई गौर सीतानाथ प्रेमानंदे हरि हरि बोल।